एक पॉइंट चार्ज को हमने सफेरिकल गाजियन सर्फिस के संटर में प्लेस कर दिया है अब इनने दियां पे कुछ कंडीशन दीवी हैं उसके मताबिक फ्लक्स में क्या क्या चेंज होती है हमें इस बारे में डिसकुशन कर देगा है तो हम इसको ड्रा कर लेते हैं पर एक्जेंपल यह हमारे पास एक गाजियन सर्फिस है ठीक है इसके सेंटर में हमने एक पॉइंट चार्ज डख लिया है ठीक है पॉइंट चार्ज अगर इस स्फेर को चेंज कर दिया जाए इसी जैसे एक और वालिम के साथ लेकिन पॉइंट चार्ज वहीं पे मौजूद हो तो हमारे पास जो फ्लक्स होगा उस पे क्या असर होगा क्योंकि वह सेम एक जैसा ही होगा सेम वालिम का उस पे कोई असर नहीं पड़ेगा नहीं पॉइंट परियम के अगर कोई इस वालिम के क्यों पास अब उसने का है कि आप एक ऐसा अगर हम क्यूब लें एक ऐसा स्फेर लें जिसका इस वालिम से वालिम हो यह अगर 10% है तो वह उसका 1% हो इस पूरे का देन हमारे पास जो फ्लक्स है उस पे क्या असर पड़ेगा the flux will not change then भी फ्लक्स पे कोई असर नहीं पड़ेगा next condition a point charge is placed at the center of a sphere guardian service if the charge is removed of center यहां पर सेंटर पर मौझूद है लेकिन अगर हम एक ऐसी शरत लगा रहा है कि अगर हमारे पास गाजियन सेंटर में मौझूद है वह यहां आ जाता है यहां चला जाता है किसी और मतब सेंटर से हटके किसी आइड ही रहेगा then क्या होगा the flux will not change तब भी flux पे कोई असर नहीं पढ़ रहा next देख लेते हैं if the charge is removed just out the original sphere यहनी अगर यह हमारे पास यह स्फेर है इस स्फेर से just out की नहीं बस इदर तक आए मतब हलका सा जरा सा बहार आए तो क्या होगा हमारे पास यही चार्ज बहार आ रहा है यहां कोई और चार्ज मैंने नहीं पुट किया इसी को बहार लेके जा रही हूं then क्या होगा हमारे पास the flux will change then flux change होगा इस स्फेर का क्योंकि हमारे पास जोरिसके अंदर चार्ज मौजूद था वो तो हमने बहार निकाल लिया तो यहां पर flux automatically change होगा next a point charge is where the center of a sphere guardian surface if the second charge is placed near and outside this way ठीक है अब उसने का है कि हम यह चार्ज रहीं मौजूद है लेकिन हम ऐसा करते हैं कि एक और चार्ज ले लेते हैं जिसे हम इस जगा पे बिल्कुल sphere के बिल्कुल साथ रख देते हैं then हमारे पास क्या होगा यानि यह हमारे पास दो चार्ज हो जाएंगे एक already हमारे स्फेर के अंदर है और एक हमने assume किया हुआ है then हमारे पास flux में क्या होगा the flux will not change flux का इन दोनों का आपस में कोई interaction यहोगा no attraction no repulsion no connection so हमारे पास flux में फिर भी कोई changing नहीं आएगी a point charge is placed at the center of a spherical sphere if a second charge is placed inside this guardian surface मतब उसने कंडिशन लगा है कि अगर हम एक और charge inside the sphere ले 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 then हमारे पास flux की क्या condition होगी the flux will change लाजमी बात है यह दूसरे को या तो attract करेंगे या फिर रिपल करेंगे तो कुछ नो कुछ तो हमारे पास इसका आंचा आएगा इनकी attraction repulsion की वज़े कोई नो कोई field होगी field की वज़े से मारे पास flux में changing आएगी the flux will change